हे नमस्कार गाइज, इस वीडियो में बात करने वाले हैं आज हम शादी के रजिस्ट्रेशन को लेके। अगर हम रजिस्ट्रेशन की बात करें तो हिंदू मैरिज एक्ट का जो सेक्शन एट है उसमें रजिस्ट्रेशन के बाद उसमें रजिस्ट्रेशन को एक्सप्लेन किया गया है। उसमें बताया गया है कि एक शादी को रजिस, का रजिस्ट्रेशन कराया जाना चाहिए। लेकिन अगर हम बात करें, हम जिस भारत देश में हम रह रहे हैं उसमें केवल साठ से सत्तर परसेंट लोग अपने शादी का रजिस्ट्रेशन नहीं कराते। और कराए हुए क्यों? क्योंकि लोगों को लगता है कि इसमें सिर्फ पैसे वेस्ट होने हैं, कोई इसका कोई फ़ायदा नहीं है। तो आपको बता दूं, जो लोग कोर्ट मैरिज करते हैं उनका तो शादी का रजिस्ट्रेशन खुद से हो जाता है, लेकिन ऐसे लोग पहले की अपेक्षा अब तो आजकल बढ़ गए हैं, क्योंकि आजकल लोग अब कोर्ट मैरिज करने लगे हैं, लव मैरिज बहुत ज़्यादा बढ़ रही है तो कोर्ट मैरिज होने लगी है। लेकिन अभी भी साठ से सत्तर परसेंट लोग अभी भी ऐसे हैं जो अपने शादी का रजिस्ट्रेशन नहीं करते हैं। तो अगर मैं इसकी ये रजिस्ट्रेशन कराना आपको चाहिए या नहीं कराना चाहिए इसकी बात करूं तो इससे पहले मैं कहूँगी सर्वोच्च न्यायालय, एक सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आया था जो सीमा वर्सेस अश्वनी कुमार का था, जिसमें कहा सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कहा गया कि शादी का रजिस्ट्रेशन कराना अनिवार्य है, यानी मैंडेटरी बताया गया। तो ऐसे कौन से सर्कमटेंसेस रहे होंगे जो इसमें शादी के रजिस्ट्रेशन को मैंडेटरी बताया गया है? तो देखिए, जब आप शादी का रजिस्ट्रेशन करा लेते हैं तो उसमें बहुत सारे डिस्प्यूट एकदम से ख़त्म हो जाते हैं। अगर मैं ये मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि मेरे ही पड़ोस में एक ऐसा कुछ डिस्प्यूट आया है जिसमें आ, शादी के रजिस्ट्रेशन ना होने की वजह से दिक्कतें आई हैं, जिसमें उसका एल आई सी का जो प्रीमियम था उसने नॉमिनी बना रखा था लेकिन अपनी वाइफ को, लेकिन उसमें क्या हुआ कि बाद में वाइफ ही उसकी दो थी, दो वाइफ उसको क्लेम कर रही हैं, तो लेकिन शादी का रजिस्ट्रेशन नहीं था, तो वो पैसा मिलने में जो पैसा उसे तुरंत मिल जाना चाहिए था वो पैसा मिलने में उसे देरी हो रही है। तो शादी का रजिस्ट्रेशन की अगर आप बात करें कि कराना चाहिए या नहीं कराना चाहिए, वैसे तो माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने कहा ही है कि शादी का रजिस्ट्रेशन आपको कराना चाहिए। तो जी बिल्कुल आपको ये शादी का रजिस्ट्रेशन कराना चाहिए। और आजकल ये बहुत यूज टू हो गया है, आपकी डे टू डे लाइफ में भी काम आने लगा है। जैसे अगर आप जॉइंट अकाउंट ओपन कराते हैं तो भी शादी का रजिस्ट्रेशन चाहिए, और ये ज़्यादा महंगा नहीं होता है। अगर आप नॉर्मल से कराएंगे तो बहुत ही कम खर्च इसमें आता है। और अगर आप पासपोर्ट अप्लाई करते हैं तो भी, यानी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसमें शादी का रजिस्ट्रेशन बहुत ही मैंडेटरी हो गया है। और मैं भी आपको सजेस्ट करूंगा कि आप शादी का रजिस्ट्रेशन ज़रूर कराएं। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको समझ में आया होगा और अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक कर दीजिए इसे, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना ना जाए। मिलते हैं किसी दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, bye bye, have a nice day.